इस वक्त की बड़ी खबर अमित शाह की फटकार के बाद बीजेपी अध्यक्ष ने इस्तिफा दे दिया है तोहाना में मिली करारी हार और हर्याना में पार्टी के मन मताबिक नतीजे ना आने के बाद जिम्मेदारी लेते हुए सुभाष बराला ने पार्टी हाई कमान को अपना इस्तिफा भिज दिया आपको बता दे बराला को पार्टी के खड़ाब पर दर्शन के दुरान फटकार लगाई गई थी ये फटकार अमित शाह ने लगाई थी हरियाना बीजे पी अध्यक्ष है सुभाष बराला जिन्होंने अपने पार्टी से इस्तिफा दे दिया है 75 पार का नारा यहां पर फेल हो चुका है जो भाजबा का नारा था अब की बार 75 पार वो पूली तरह से यहां पर फेल साबित होता हुआ नजर आया पार्टी के परदेश अध्यक्ष सुभाष बराला जिन्हें संगठन ने बड़ा ओधा देकर जाटों को साधने की जिम्मेदारी दी थी वह खुद तोहाना सीट पर पीछे चल रहे हैं अमित्चा के फटकार लगाने के बाद बराला ने परदेश भाष बाद्यक्ष पद से इस्तिफा दे दिया है इस वक्त की बड़ी खबर है बीजेपी परदेश अध्यक्ष ने इस्तिफा दे दिया वो भी अमित्चा की फटकार के बार सुभाश बराला ने इस्तिफा दे दिया है हार को देखते हुए बीजेपी के परदेश इद्यक्स सुभाश बराला ने इस्तिफा दे दिया है ये वली जिम्मेदारी जरूर उठानी चाहिए थी 75 पलस की बात करने वाले आखिर क्यों 35-36 पर ही आकर लोड़ गए ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी की बात थी और ये सबसे बड़ी चंता का विशे था कि उसको लेकर सुभाश बराला ने इस्तिफा दे दिया है पार्टी के परदेश इद्यक्सुक के तोड़ पर तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर हम आपको बता रहे हैं सुभाश बराला ने इस्तिफा दे दिया है हार को देखते हुए ये परदर्शन इस वक्त भारते जनता पार्टी ने किया इसके लिए चुनाव में पार्टी में ओवर कॉन्फिडेंस था सत्तर असी पिचासे तक पहुंच गए थे लेकिन आज जब ग्राउंड रिजर्ट्स की बात आई तो आप देखिए च्छतिस चालिस इस ते उपर उठते हुए नजर नहीं आ रहे 47 सीटे पिछली बार जीती लेकिन उसके बाब सूथ उसको मेंटेन करने तक में कामियाब नहीं हो पाए भारते जन्ता पार्टी के तमाम नेता तमाम दिगच और सभाज बराला ने इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी खबर हम अपने दर्श को तक पहुंचा रहे हैं मैं जब तक सुभाज बराला को यहां से हरा नहीं देता तब तक सुकुन नहीं मिलेगा तब तक चैन नहीं मिलेगा वो जो ठान लीजी वो करकर ही माने